तो हलो दस्तों स्वागत है आप सभी का concept of science YouTube channel में एक फिर से तो मैं सुझेश सर्मा आप लोग के लिए लेकर के आया हूँ तो वीडियो का अंतक जरूर देखेगा काफी ज्यादा इंपोर्टेंट रहेगा एंढ हाँ क्लास 10th 9th के भी जो स्टुडेंट है वह भी इससे जरूर देखे काफी ज्यादा information आप यहां से लेकर के जाएंगे बहुत ही basic basic समया से समझके चलेंगे पहला सवाल है what is salt salt आखिर होती क्या है तो देखे जब भी हम acid और base को मिलाते हैं तब salt की हम इसा formation होती है तो जब भी acid और base हमारा मिलता है तो किसकी formation होती है तो तब हमारा salt की formation होती है और इसी प्रकार के reaction को दोस्तो हम neutralization reaction भी कहते हैं ठीक है ना neutralization का मतलब होता है जब भी कोई acidic medium हो तो उसमें हम बेस मिला करके उस सस्तांस को उस solution को क्या कर देते हैं neutral कर देते हैं तो हमारा salt क्या हुआ दोस्तों acid और base हो ठीक है ना यानिकि acid प्लस प्लस बेस्ट उप्शन सी को हम यहां पर करेक्ट करेंगे अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं दोस्तों यहां पर कहा जा रहा है what happened when a solution of acid is mixed with the solution of base कहा जा रहा है acid और base की solution दोनों को सब्सक्राइस करें जैसा कि अभी हमने थोरे दिर पहले एक और देखाए हैं यहां पर इसी और बेसको जब हम भी mix करते है जब भी मिश्करते दोस्तों तो यहां पर जो हमारा solution जो है वह तो हमारे neutral हो जाता है ठीक है ना यानिक हमें salt का formation देखने को मिलती है में तो होता है तो यहां पर आइज इन टेंपरेचर में देखने को मिलती है तो टेंपरेचर अप्रेचर अपर करेंगे बढ़ते हैं नेक्स के तरफ आए दुस्त अगले सवाल देखते हैं इसमें हाइडोजन पाए जाते है उसी को हम हाइड्रेसिट कहते है तो यहां पर यहां पर यहां पर यह चीज़ याद करके रखना पड़ेगा तो यहां पर होगा ठीक है इसको दुस्तो पर क्लोरिक एसीड भी कहा जाता है तो इस बात को पच्छे से यादर कीगा अले सबल देखते है वाटर इन केस ओप एसीएल एक्ट एजन तो देखिए हम जाही सा बात है दूस्त हो हाइड्रोक्लोरिक एसीड है तो वाटर किस प्रक से काम करेंगे और यहींगा इंग अमोनिया की तो इसको समयने करें है मैं एक रेक्शन देखना पड़ेगा जो कि निकलता है थाए यहां पर क्लोरी न आयन हमाई वह बाहर हो जाएगा तो कि यहां पर H plus iron H2 था और यहां पर H3 होगी तो यहांने कि एक hydrogen iron यहां पर क्या किया दोस्तो इसने receive किया तो इस case में water जो हमारा है वो किस के तरह काम करेगा दोस्तो बेस के तरह काम करेगा और यही हम बात करें ammonia के साथ plus water के साथ जब दोस्तो हम इसको react कराएंगे तो हमारा यहां पर हमें देखने को क्या मिलने वाली है हमें यहां पर NH4 ions देखने को मिलेंगे ठीक है NH4 plus OH तो यहां पर दोस्तो हम क्या देख रहे है यहां पर हम यह देख रहे है कि H plus यहां पर हमें donate होते हुए एक लिए रहे दोस्तों यहां पर है प्लेसान का क्या हो दोस्तों डोनेशन हुआ तो यह हमारा इस केस में एसीड के तरह काम करेगा ठीक है न इस बात को पच्छे से याद रखेगा तो वाटर इन इस बात को पच्छे से याद रखेगा तो बेस एंसीड ऑफसन भी हम यहां पर करेक्ट करके चलेंगे दोस्तों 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 वाटर ऑफ क्रिस्टलाइशन होता क्या कि तो जो भी हमारे कौन सासा इस इस्में वाटर और क्रिस्टलाइशन नहीं पाए जा जाती है तो दोस्तों यहांपर सबसे पहले हम बात करते हैं देखते यहां पे तो ब्लू बेट्रॉल करतें तो दी यहां पर को नीकी को मिलवरीं वाटर इस टेख円 है यह यह बैकिंग सोटा की जोस्तों जोंब बात करते हैं तो हम लिखते हैं सोडीयम भाकर कर्वनेटte की एन फिर अमतिकिल्एतं आत करते हैं यहां पर पीयों फिर मुला हुटा-वodig होता है तो calcium sulphate.2 molecule of water होता है हमारे यहां पहेंगे नहीं तो यहीं दोस्तों हम बात करते हैं हीट करते हैं 100 degrees Celsius पे तो यह बना देता है calcium sulphate.1 by 2H2O और यहीं जो दोस्तों होता है हमारे यहीं हमारे क्या बनता है Plaster of Paris Plaster of Paris ठीक है न तो Plaster of Paris के बारे हम जानते होंगे इसी को हम हीट करते हैं 100 degrees Celsius पे तो हमारे Plaster of Paris बन जाता है लेकिन इस सवाल के तरफ हम चलते हैं वापस तो यहां पर कहा गया है किसके पास water नहीं है तो दोस्तों हम यहां पर देखते हैं बैकिंग सोड़ा यान कि sodium bicarbonate sodium bicarbonate इसके पास water molecules नहीं है तो यहां पर दोस्तों water of crystallization हमें बैकिंग सोड़ा में देखने को नहीं मिलेगी ब्लू विट्रूल की फर्मूला प्याद रखे कोपर का sulphate solution होता है यहीं हम बात करें दोस्तों एक और होती है तो यह भी आपको याद रखना है कि इसको आपको नोट डाउन करना याद कर लेनी काफी अपके लिए आए दोस्तों अगले सवाल देखते हैं दोस्तों अगले सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर जो वीडियो पसंदार है तो हाँ दोस्तों हमारे चैनलों का आप सपोर्ट कर सकते हैं हमारे मेंबर्सिप जोइन करके जल्दी से 10 की सब्सक्राइब हमारा कंप्लेट करवा दीजिए मेरे भाई ओ यही बात करें नोट से तो काफ़े इंपोर्ट इंपोर्ट इन नोट्स अगर आप बोर्ट की तायरी कर रहे हैं तो आपको यहाप पर दो टेलीग्राम के गरूप मिलेगी एक मिलेगा concept of science search करेगा टेलिग्राम पे link भी आपको description मिल जागी concept of science general competition वाले चाहतर उसको join करें and बात करें तो board वाले student तो वो आप दोनों को join करें concept of science को and concept of science boards दोनों group का आपको join करना है थाकि आपको सारे important basic concepts देखने को मिलें बढ़ते हैं दोस्तों अगली सवाल के तरफ तो यहाँ पे कहा जाए in term of acidic strength which one of the falling is correct तो कहा जाए acidic strength के हिसाब से कौन यहाँ पे acid strong होता है देखिए दोस्तों acid strong वो होता है जो पूरे प्रकार से dissociate हो जाता है h plus iron पूरे प्रकार से dissociate होकर हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो correct order होनी चाहिए तो वह होगा हमारे दोस्तों water acidic acid and hydrochloric acid जी हाँ तो water acidic acid option A ही हमारे हमारे हम पे correct होगा बढ़ते हैं नेक सवाल के तरफ तो अगले सवाल के तरफ ध्यान दीजिएगा what is from when zinc react with sodium hydroxide हम कह रहे हैं दोस्तों zinc को react कर देरे किसके साथ sodium hydroxide के साथ react करा देरे तो दोस्तों यहाँ पे काफी प्यारा से compound बनता है जिसको sodium zincate कहता है यानि कि NA2 ZNO2 ठीक है न तो इसको दूस्तों कहा जाता है sodium zincate sodium zincate इसको अच्छे से याद रखेंगे जब भी zinc sodium hydroxide के साथ रिएक करता है sodium hydroxide क्या है दोस्तों एक तरगा strong base है यह क्या है दोस्तों बेस है तो जब भी यहाँ पे zinc base के साथ रिएक करता है तो sodium zincate बना देता है काफी इसाथ यहाँ पर दूस्तों गैस निकलते जिसको हाइडोजन गैस कहते तो इस बात को पच्छे से याद रखेंगा तो ऑपसें के तरफ चलते तो यहाँ पर देखें सोडियम zincate and hydrogen gas तो ऑपसें भी कॉम यहाँ पर करेंगे तो अगले सवाल काफी जादा इंट्रेस्टिंग है यहाँ पर कहा जाए टॉमेटो इस दे नेश्रल सोर्स फिच एसेड तो टॉमेटो से कौन सी एसेड निकलती है तो यह आपके सवाल पुछा गया है तो काफी अधासान है ओक्जैलिक एसेड यही हम बात करें टाइट्रिक एसेड की तो दूस्तों यह निकाल सकता है protein में कौन सा अच्ञाए तो याद रखेगा sulphanic acid यहाँ विनेक एसेड यहां और के अकशिड इसे की कारणा हमारा निकल जाता है तो हुच्छे से यह है इस जो है पूरे पकार से डाइलूट फ़र्म में होता है तो अगले सवाल देखिए 9 वा नमर सवाल कहा जाए is in brian होता है बहुत ही जाद इंप्रइटन सवाल है νth BrideFi चो kan कार्बोनेट जो की स्वाइट की होतीए एक कार्वनेट नहीं आपके करेंगे sodium carbonate की बात करें दोस्तों तो यह हमारी किसकी फर्मुला होती है washing soda की होती है 10 molecules of water इसमें अच्छे से याद रखेगा इसको यहीं backing soda की बात करें दोस्तों तो इसको जम बात की जाए तो backing soda की फर्मुला हमारे होती है sodium bicarbonate है कि नहीं जिसको हम कहते है nah co3 okay bleaching powder की बात करें दोस्तों तो इसको हम बोलते है calcium oxy chloride calcium oxy chloride cocl2 calcium oxy chloride कहते हैं यहीं tartric acid की बात करें दोस्तों तो यह हमारा tamarind से release होता है कि नहीं इमली वगिरह जो होती है वहां से हमें यह release होते हुए देखने को मिलता है तो यहीं दोस्तों हम बात करें bleaching powder तो किस प्रकास से form होती है तो bleaching powder form करने की बात करें दोस्तों black lamb को हम chlorine gas के साथ पास करते हैं तब जाकर दोस्तों हमारा cocl2 बनता है और जो पूरे reaction की बारे हम बात करें दोस्त लैक्लाइम को मोलते है calcium hydroxide also s plus chlorine gas and यह बना करके देदेगा हमको calcium oxy chloride है कि नहीं यह टू यह टू ओके और साथी साथ कुछ molecules of water भी यहां से रिलीज हो जाएंगे तो यह complete equation हुआ हमारा slack lamb को कभी-कभी बात किया जाए तो lime water भी कहा जाता है तो अच्छे से दूस्तों मैंने आप सभी को यह बताया था कि प्लास्टर परिस हमारा कैसे बनाते जिपसम से तो जिपसम का फर्मूला होता है calcium sulphate कि टू एच्टू होता है दो molecules होती है water की इसको दूस्तों 373 Kelvin के साथ हीट करता है यानि कि बात कर जाए डिग्री सेल्सियस में तो आपको पता को कनवर्ट करने की 100 डिग्री सेल्सियस हो इसी का दोस्तों बात करते जो प्लास्टर की जाती है इसी molecule से की जाती है अच्छे से याद रखेगा अगले सवाल यहां पर कहा जा रहा हुआ हाँ मेनी वाटर मलिकूल डज हाइड्रेटेट कैल्सियम सल्फेट का बारे में दोस्तों बात किया जाता है यानि कि बात करी जाए दोस्तों यह बात किया जा रहा है जिप्सम का इस बात को अच्छे से याद रखेगा वीक एसीड और स्ट्रॉंग बेस्ट के बने रहने के कारने दोस्तों को यहां पर नेडलाइस अंहुं करके सोड्ग को पता है हम कि हम का बनाते दोस्तों जब हम एसीड को पेस के साथ मिला प्लाते है यह अभर सुट बनयु रहा है कहा जा रहे कि क्वह ऐस उपसेज़ा है तो अबकली दोस्तों एक तरका बेस होता है ठीके ना अबकली बेस होते हैं वीच्छ प्रकार से स्लीवल न लो होते हैं अलए सवाल काफी इंट्रेस्टिंग लग रहा है इस हमारा क्या रहता है 7 हमारे यहाँ पर 0 हो गए यहाँ पर 14 हो गई 7 जो रहता है उस तो हमारे न्यूटरल रहता है जैसे हम राइट के तरफ shift करते हैं तो acidic character increase हो जाती है जैसे राइट के तरफ shift करते हैं तो यहाँ पर basic character हमारा increase हो जाता है कि नहीं यहाँ पर कहा जारा higher the pH stronger the acid यान कि pH ज्यादा होगा तो यह तो गलत बात है यहां पर कहा जारा अगला कहा जारा है higher the pH weaker the acid तो pH बढ़ते जाएगा acid weak होते जाएगी यह कहा जारा तो जो कि एक सही चीज़ है अब यहां पर third point देखिए lower the pH stronger the acid lower the pH stronger the base यान कि pH दी हमारे इस सवाल का correct answer है अले सवाल देखिए दोस्तो लाइम वाटर रियक्ट विद क्लोरीन टुगी अभी अभी हमने आपको बताया था लाइम वाटर दोस्तों जो हमारा होता है लाइम वर्टर इसी कोम क्या कहते है इसी को हम कहते है selected l'm웠 यह यह को पता है क्लोरीन गेश के साथ पास करते थे तब जाकर कि हमारे यहां पे बीचिंग फाडर मना था यानगे यह जो हमारा बन रहा है कमपाउंड इसको क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं कैल्सियम ऑक्सी ख्लोराइड कि यहां पर बात करें तो वाटर मलेकुल भी रिलीज होंगे यह जो सीय ओ सीयल टू बनी है दोस्तों इसी को हम क्या कहते हैं इसी को यह कोई क्लियर हुआ होगा चली दूस्तों बढ़ते हैं इसको हम कहते हैं और में इसका फर्मूला होता है हमारा SCO this choo जो हुमारी ग्रुप होती है ran случае फंक्सिनल ग्रुप होती है छें functional group for acid acid के लिए functional group होती है तो यहाँ पर हमारा एक molecule रहता है इसलिए हम यहाँ पर बात करें दोस्तों तो मिथनोविक acid इसके इसे structure के बाद हम बात करें तो carbon के साथ दोस्ते एक double bone के साथ ओ जुरा रहता है यहाँ पर हमारा alcohol group जुरा रहता है खास करके दोस्तों जो हमारा curd होता है curd दही होती है वहाँ से हमको lektric acid हमने आपको लेटी बता रखा कि lemon से रिलीज होती है tritric acid दोस्तों हमने बता रखा कि tamarand Emily से हमें रिलीज होगी अगरे सवाल देखिए tooth animal is made up of tooth की animal कहते हैं यह काफी अधर strong होती किसके कारण calcium phosphate के कारण के कभी कभी आपको इसका chemical formula भी पुछा तो आप याद रखेगा calcium phosphate को हम जानते PO4 लिखते है haul twice तो अच्छे से याद रखेगा यह 3PO4 haul twice यह होगी हमारे क्या calcium phosphate अच्छे से याद रखेगा इस चीज़ को देगा तो कुछन पुछे जा रहा रहा वाट इस दा pH range of our body हमारे body में pH range का है दोस्तों तो हमारे pH range की दोस्तों बात करें तो हमारे कि इसका result हम देखे तो 7.0 से 7.8 के बीच आ रहा है जो कि यहीं हमारा correct answer हो जाता है तो अच्छे से इस चीज़ को याद रखना पड़ेगा यहां पर कि जो हमारा stomach जो होता है तो stomach की pH की भी बारे में आपको बहुत जादा पुछा जाता है तो stomach के अंदर क्या होता है stomach के अंदर gastric juice होता है and gastric juice की हम दूस्तों बात करते हैं वहां पर हमारा hydrochloric acid होती है और आपको पता होगा कि stomach के एक cell होता है जहां से या hydrochloric acid release होती है stomach की कौन सी cell तो दूस्तों हमने आपको अल्रीडी बता रखा है parital cell या फिर oxyntic cell oxyntic cell इस cell से hydrochloric release होती है यह release होने के कारण मा stomach का जो medium होता हाइली acidic हो जाती है है कि जो कि germs वगारा को किल करने में मदद करती है तो हमारे stomach का pH आपको कभी पुछा जाए gastric gland की pH आपको पुछा जाए तो आप इसको अच्छे से याद रुकिएगा 1.5 से 3.5 तक यह vary करती है 1.5 से 3.5 तक यह vary करेगी ओके चले बढ़ते नेक्स सवाल के तरफ यहां पर कोई सवाल कहा जा रहा है तो यह जो बात करेंगे जब उसका pH 5.6 से नीचे जाए है कि ने तब हम उसे रहन को यहां पर यहां पर देखने को मिल जाते जो की पुरे परकार से ने इस बात को अच्छे से याद रुकिए तो चले दोस्तों बस इतना तक ही रखते आज को मैं लेक्चर में अपको यह पसंद आए तो लेक्चर को लाइक करेगा चैनल को आपने अब देर सबसक्राइब करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आप सकते हैं टेलेग्राम ग्रूप को जरू जोन करेंगा चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए माचा दूरें के बहुत बहुत देनेवाद जहन जह भारत